नमस्कार साथियों, कैसे हैं आप सभी। स्वागत है Daily Rojgar की एक नई वीडियो पर, जहां पर मध्य प्रदेश की ग्राम पंचायतों में भर्ती की अपडेट लेकर हम आ चुके हैं। यदि आप भी रोजगार का काफ़ी अच्छा मौका पाना चाहते हैं तो आपके लिए हाल ही में बड़ा नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है, जिसके मुताबिक बारहवीं पास उम्मीदवारों को अपने ही गांव में सरकारी नौकरी मिलने वाली है। यदि आप भी इस भर्ती की पूरी खबर जानना चाहते हैं तो इस वीडियो पर अंत तक जुड़े रहकर इसे देख सकते हैं। तो सबसे पहले आपको आना होगा Khandwa dot N I C dot in पर, जहां पर आपके लिए डिस्ट्रिक्ट खंडवा के लिए पूरी जानकारी देखने को मिल जाएगी। यहां पर होम पेज पर बहुत सारी जानकारियां उपलब्ध हैं, तो आपके लिए आना होगा यहां पर मेन्यू बार पर। जैसे ही मेन्यू बार पर क्लिक किया जाता है, आपके लिए नोटिस विकल्प पर जाना होगा। जैसे ही नोटिस ओपन हो जाएगा, यहाँ पर भर्ती सूचनाएं देखी जा सकती हैं। तो अब हम यहाँ पर स्क्रॉल करते हुए नीचे आ जाते हैं तो आपके लिए ग्राम सचिव की भर्ती हेतु विज्ञापन संख्या दिखाई दे रही होगी, जिसका नोटिस एवं विज्ञापन यहाँ पर विस्तृत रूप से दिया गया है। यदि आप भी इस आवेदन में भाग लेना चाहते हैं तो आपके लिए सबसे पहले तो नोटिफिकेशन देखना आवश्यक है, जिसकी पूरी जानकारी विस्तृत रूप से आपको यहाँ पर मिलने वाली है। तो जैसे ही हम नोटिस ओपन कर लेते हैं, आपको स्क्रीन पर पूरा नोटिस दिखाई देगा, जिसमें समस्त जानकारियां विस्तृत रूप से उम्मीदवारों को प्रदान की जाने वाली हैं। बता दें, कार्यालय जिला पंचायत खंडवा की तरफ से यह नोटिस 28/11/24 को जारी किया गया है, जिसके तहत दिव्यांग पंचायत सचिव के पद की विज्ञप्ति के संबंध में, मतलब पंचायत सचिव के पद पर भर्ती होने वाली है, जिसमें पदों की संख्या दो रहने वाली है। मतलब पंचायत में दो पद पर भर्ती होने के लिए यहाँ पर वॉक इन इंटरव्यू का पूरा विवरण दिया गया है। यदि आप भी आवेदन करना चाहते हैं तो सबसे पहले तो आप यहाँ पर वैकेंसी नोटिफिकेशन देख सकते हैं, जिसमें पद का विवरण दिया गया है, जिसमें अनरिजर्व्ड कैटेगरी के लिए दो पद हैं, जिसके लिए आपको शैक्षणिक योग्यता में बारहवीं पास के साथ कंप्यूटर क्षेत्र में डिप्लोमा, डिग्री इत्यादि होना चाहिए। यदि पेमेंट की बात की जाए तो आपको शुरुआती दो साल तक दस हज़ार रुपये प्रति माह दिया जाएगा। इसके साथ ही आपको ग्रेड पे वगैरह भी मिलेगा, जो कि आप यहाँ पर विस्तृत रूप से देख सकते हैं। इसके बाद यदि हम अंतिम तिथि की बात करें तो दस बारह मतलब दस दिसंबर 2024 तक उम्मीदवार आवेदन को पूरा कर सकते हैं। आवेदन पूरा होने के पश्चात आप सभी के लिए वॉक इन इंटरव्यू में शामिल किया जाएगा। इसके अलावा यदि अन्य शर्तों की बात की जाए तो आप देख सकते हैं कि आवेदन पत्र अंतिम तिथि कार्यालय के पते पर मुख्य कार्यपालन अधिकारी जिला पंचायत खंडवा के नाम से संबोधित कर स्वयं प्रस्तुत करें। मतलब आपको यह आवेदन पत्र सायंकाल छः बजे तक प्राप्त हो जाना चाहिए। इसके पश्चात आवेदन स्वीकृत नहीं किया जाएगा। यदि आप अपना आवेदन पत्र भेजना चाहते हैं तो आप ऑफिशियल वेबसाइट या फिर कार्यालय जिला पंचायत खंडवा में अपना यह आवेदन स्वरूप भेज सकते हैं। इसके लिए आपको ईमेल आईडी इत्यादि पूरी जानकारियाँ और शर्तें देखनी होगी। इस प्रकार से आवेदन किया जा सकता है। तो यहाँ पर पूरी शर्तें दी गई हैं जिसके अनुरूप अपना आवेदन किया जा सकता है। यदि हम आवेदन के प्रारूप की बात करें तो यहाँ पर आवेदन का पूरा विवरण दिया गया है, जिसकी जानकारियाँ सभी उम्मीदवारों को सबमिट करना आवश्यक है। अब हम यहाँ पर आवेदन में कौन-कौन सी जानकारी भरेंगे तो आप पूरी जानकारी देख सकते हैं। सबसे पहले तो पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो लगाएं। इसके बाद नाम, मैं, पिता, पति इत्यादि, जन्मतिथि, शैक्षणिक योग्यता, अन्य योग्यता, कंप्यूटर, जाति, विवाहित, पत्राचार इत्यादि पूरी जानकारियों के साथ अपना पता, पिन कोड दर्ज करते हुए स्वघोषणा करें और यहाँ पर हस्ताक्षर करते हुए पूरा नाम और मोबाइल नंबर दर्ज कर दें। इस प्रकार से उस आवेदन फॉर्म को भरने के बाद आपको निम्न दस्तावेज संलग्न करने होंगे। तो दस्तावेज कौन-कौन से हैं आप यहाँ पर पॉइंट अनुसार देख सकते हैं और इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। तो स्क्रीनशॉट लें और यह सभी दस्तावेज एकत्रित करते हुए आप अपना आवेदन सुनिश्चित करें। तो आवेदन कैसे करना है आपको पूरी जानकारी यहाँ पर नोटिफिकेशन के तहत प्रदान की जा चुकी है। तो सभी उम्मीदवार जो कि कार्यालय जिला पंचायत खंडवा मध्य प्रदेश की तरफ से रोजगार हेतु आवेदन करना चाहते हैं वह इस नोटिफिकेशन को देख सकते हैं। साथ ही हमने इस वीडियो में आप सभी के लिए पूरी जानकारियां प्रदान की। यदि अभी भी कोई समस्या है तो आप ऑफिशियल नोटिफिकेशन देखें, साथ ही अन्य सूत्रों के मुताबिक पूरी खबर चेक कर लें। हम लगातार आपके लिए ऐसी ही अपडेट्स रोजगार हेतु ला रहे हैं, तो चैनल से जुड़ जाएं ताकि आपको नवीनतम अपडेट सबसे पहले मिलती रहेंगी। धन्यवाद।